Hello guys, Khamma Ghani. Today I greeted you in Rajasthani, है ना। राजस्थानी में खम्मा गणी मतलब ग्रीटिंग, जो आपको वो ग्रीट करता है जिस तरीके से। चलिए, तो आज हम शुरू करने वाले हैं flowchart टॉपिक को। तो इस वीडियो में हम क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं, फिर हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। ओके, तो flowchart में हम एक तो डेफिनेशन देखेंगे कि flowchart होता क्या है, इसको क्यों बनाते हैं। दूसरा, flowchart में जितने सिंबल्स यूज होते हैं इस वीडियो में हम उन सिंबल्स को डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे और उस वीडियो में हम उन सिंबल्स को यूज करके एक एग्जाम्पल बनाएंगे एक flowchart का। ओके, सो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, आज से पहले वाले वीडियो में हमने डिस्कस किया था एल्गोरिदम को। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप वो वीडियो जरूर से देख के आए, ठीक है। ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं है और आप कंसेप्ट जितना शुरू से क्लियर करते चलेंगे उतना कम रटना पड़ेगा एग्जाम टाइम में, ठीक है, क्योंकि चीजें समझते हुए चलेंगे तो आपको खुद से लिखने में इजी रहेगा। चलिए दोस्तों, तो फिर अब हम बात कर रहे हैं flowchart की। तो flowchart क्या होता है? It is basically a pictorial representation of an algorithm. इसीलिए मैंने आपसे कहा है कि एल्गोरिदम क्या होती है वाले टॉपिक को आप पहले देख लें। तो एल्गोरिदम जैसे लिख रहे हैं हम, वर्ड्स में लिखने की बजाय यदि हमको कहीं कोई कहे कि आप पिक्टोरियली एक्सप्लेन करो कि आप प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करने वाले हो, तो हम क्या बनाएंगे उसके लिए flowchart. Flowchart same वही स्टेप्स को फॉलो करता है जो हमने एल्गोरिदम में लिखी हैं, बट किस में रिप्रेजेंट करेगा ये पिक्टोरियल वे में। तो जो सिंबल्स यूज करते हैं हम, देखिए इसका पहला रूल होता है कोई भी flowchart बनाने का कि हमें उसके स्टार्ट और एंड पॉइंट्स बताने रहते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट और एंड पॉइंट्स को बताने के लिए जो सिंबल हम यूज करते हैं वो है हमारा एक एलिप्स, ठीक है। तो यही हमारे स्टार्ट को भी नोटिस करेगा और यही हमारे एंड को भी रिप्रेजेंट करेगा कि जब आपका flowchart शुरू हो रहा है तो इस सिंबल से शुरू होगा, इसके अंदर हम लिख देंगे स्टार्ट या एंड जो भी है, ठीक है। उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा होता है, यदि हम किसी यूजर से इनपुट ले रहे हैं, मान लो आपको बोला है कि दो वैल्यू को आपको यूजर से रीड करवाना है, तो ये जो है हमारा पैरेललोग्राम, इसको हम यूज करेंगे। तो ये दोनों पर्पस के लिए होगा, इनपुट के लिए भी और आउटपुट के लिए भी, ठीक है। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करके देखने वाले हैं कि कैसे बनाते हैं एक flowchart। कोई भी सिंपल सी प्रॉब्लम ले लेंगे ताकि आपको इजीली समझ में आए कि flowchart काम कैसे कर रहा है। अब कई बार क्या होता है कि जैसे हम कोई भी program या सॉफ्टवेयर देखते हैं, उसमें कंडीशंस आ जाती हैं कि यदि यूजर ये वैल्यू इनपुट करे तो ये काम हो, अगर वो वैल्यू इनपुट, जैसे मान लो यूजर ने एज दी 18, तो उसको रजिस्टर करने दो, अगर बिलो एटीन है तो रजिस्टर ना करने दो। तो जब भी कंडीशन वाली बात आती है मतलब जब भी decision बनाना है तो इसको कहते हैं डायमंड ठीक है? ये किसके लिए यूज़ होता है? decision के लिए। ठीक? तो ये हो गया स्टार्ट और एंड दोनों के लिए, ये हो गया इनपुट और आउटपुट के लिए, ये हो गया हमारे decision के लिए। नेक्स्ट आता है कोई भी कैलकुलेशन या प्रोसेसिंग यदि करनी है तो यूज़ होता है आपका रेक्टेंगल ठीक है, ये प्रोसेस करता है, या फिर हम कह सकते हैं कि क्या करता है ये कैलकुलेशंस जो होती है उसको हम इससे रिप्रेजेंट करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास में आते हैं एरोज तो ये जो एरोज होते हैं, ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं? ये कंट्रोल फ्लो को बताते हैं कि program का जो कंट्रोल है वो किधर से किस डायरेक्शन में फ्लो हो रहा है। उसके अलावा यदि हमारा flowchart बहुत बड़ा बन रहा है मतलब एक पेज पे बनाते बनाते पेज खत्म हो जाए और आपको नेक्स्ट पेज पे जाना पड़े तो हम यूज़ करते हैं कनेक्टर्स। ये हमारे छोटे छोटे सर्कल्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं कनेक्टर। ये क्या करते हैं हमारे एक flowchart से दूसरे को कनेक्ट करने का काम करते हैं। जैसे ये flowchart यहाँ खत्म हो जाएगा तो हम यहाँ एक कनेक्टर बना देंगे। नेक्स्ट पेज पे हम कनेक्टर से शुरू करके और आगे का जो flowchart है उसको कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, तो ये थे हमारे flowchart के सिंबल्स जो आपको बनाने हैं। ठीक है, और इनको हम डिस्कस करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपने channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, वैसे मुझे कम लगता है कि ऐसा शायद ही किया होगा, क्योंकि मुझे पता है हमारे जो व्यूअर्स हैं बहुत ही लॉयल हैं, है ना, एंड वो बिल्कुल अप्रिशिएट करते हैं इस channel को, इसलिए उन्होंने ज़रूर से सब्सक्राइब किया है। तो आपने तो किया ही है, अपने दोस्तों से भी ज़रूर सब्सक्राइब करवाइए guys. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।